नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस video में दोस्तों, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप सभी को ये भी चेक करना बहुत ही जरूरी है कि हमारा आधार कार्ड का डाटा अभी तक कहां लीक किया गया है, हमारा आधार कार्ड के साथ कौन-कौन सा सर्विस को एक्टिवेट किया गया है, कौन-कौन सा स्कीम में यूज किया गया है, ये भी आप सभी को बहुत ही चेक करना जरूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और अगर आपका आधार कार्ड को कहीं गलत जगह पे उपयोग किया जा रहा होगा तो फिर आपके साथ बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो कैसे चेक किया जाता है, क्या इसका प्रोसेस है, क्या इसका प्रक्रिया है, सब कुछ इस video में हम लाइव दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है एस एस यू पी, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। आधार कार्ड का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है। लॉगिन विथ ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। और दोस्तों, अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है तो उसके लिए सबसे पहले एक स्टेप बैक होना है, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है चेक आधार वैलिडिटी के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर का लास्ट थ्री डिजिट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यही मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है। तो आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पे जो एक ओटीपी गया है उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और आधार कार्ड का जितना भी सर्विस है इस प्रकार से यहाँ पे सर्विस देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, तो सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक सर्विस देखने के लिए मिल जाता है ऑथेंटिकेशन हिस्टोरी के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और इस काम को हर सिक्स मंथ में एक बार जरूर चेक कर लेना चाहिए। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे मॉडलिटी को सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो यहाँ पे ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे लास्ट सिक्स मंथ का डेट को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो चलिए लास्ट सिक्स मंथ का डेट को यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद अब आपको क्या करना है, तो यहाँ पे आज का डेट को सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम आज का डेट को सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए इस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, तो सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है। तो जैसे हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए बोला गया है कि आपका आधार कार्ड को कौन सा चीज से कितना परसेंट यूज किया गया है। इस प्रकार से यहाँ पे देखिए परसेंटेज में देखने के लिए मिल जाता है। नवासी परसेंट जो है कि ओटीपी के माध्यम से आधार कार्ड को यूज किया गया है। बायोमेट्रिक से जीरो परसेंट यूज किया गया है लास्ट सिक्स मंथ में, और डेमोग्राफी से दस परसेंट यूज किया गया है। और आजकल ज़्यादा ओटीपी से ही फ्रॉड किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नवासी परसेंट से भी ज़्यादा जो है कि ओटीपी से आधार कार्ड को यूज किया गया है। कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया गया है, कहाँ कहाँ यूज किया गया है आधार कार्ड को, तो जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस प्रकार का लिस्ट। जिस डेट में आपका आधार कार्ड को यूज किया गया है यहाँ पे उसका डेट टाइम देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देखिए बताया गया है किसके द्वारा यूज किया गया है, मोडलिटी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ओटीपी के द्वारा, डेमोग्राफी के द्वारा या बायोमेट्रिक के द्वारा यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे स्कीम का नाम देखने के लिए मिल जाता है, कहाँ यूज किया गया है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यूआईडीएआई ऑनलाइन सर्विस में यूज किया गया है। यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको आकर सही तरीके से देख लेना है कि हमारे आधार कार्ड को कहाँ कहाँ यूज किया गया है, कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया गया है, आधार कार्ड का डाटा को कहाँ लीक किया गया है, यहाँ से आप सबसे पहले देख लेना है। अगर आपको यहाँ पे लगता है कि इस योजना में, इस स्कीम में, इस सर्विस में हम अपना आधार कार्ड को इस्तेमाल नहीं किए हैं, आधार कार्ड को नहीं दिए हैं, तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी दिया गया है, इसके द्वारा जो है कि आप कंप्लेन करके इस सर्विस को आप डीएक्टिवेट करवा सकते हैं। तो इसी प्रकार से जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे देखिए पाँच छः पेज यहाँ पे दिया गया है, बारीक बारीक से हर पेज पे क्लिक करके आप यहाँ से देख सकते हैं। और इसे अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं पीडीएफ में तो डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। पीडीएफ यहाँ पे देखिए डाउनलोड हो गया है। अब यहाँ पे देखिए पीडीएफ में पासवर्ड लगा हुआ है, तो पासवर्ड में आपको टाइप करना है जो आपके आधार कार्ड पे नाम होगा, तो नाम जो है कि फर्स्ट चार अक्षर आपको कैपिटल में टाइप करना है और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा आपको बिना स्पेस दिए हुए ईयर्स को टाइप करके ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस प्रकार से यहाँ पे देखिए पीडीएफ ओपन हो गया है। अब यहाँ पे देखिए आधार कार्ड को कहाँ कहाँ यूज किया गया है, कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया गया है, सारा कुछ यहाँ पे देखिए डाटा देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रकार से आप जो है कि चेक कर सकते हैं। और ये लास्ट सिक्स मंथ का ही दिखाया गया है, पचास डाटा यहाँ पे दिखाया गया है।